हेलो गाइस तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और कल के एपिसोड में आप देखेंगे कि Barrister Babu में होने वाली है मनोरमा की शादी। जी हाँ दोस्तों, होने वाली है मनोरमा की शादी। और अनिरुद्ध पहुँच जाएगा वहाँ पर गुंडा बनकर और डरा देगा सभी घर वालों को कि सब लोग अंदर चले जाओ। और मनोरमा का दूल्हा भी डर जाता है और वह भी अंदर चला जाता है। पर बॉन्दिता करती है गुंडे का सामना। पर त्रिलोकचंद काका बॉन्दिता को बोलते हैं कि तुम अंदर आ जाओ, गुंडे लोग ऐसा कुछ नहीं देखते। बॉन्दिता तो एक बच्ची है, उससे क्या हो पाएगा। पर वो जो गुंडा है वो तो अनिरुद्ध था और वो मनोरमा से प्यार करता था और उसने मनोरमा को अगवा कर लिया। मैं आपको एक बात बता दूँ, अनिरुद्ध बॉन्दिता से प्यार नहीं करता, वह बॉन्दिता को एक जिम्मेदारी मानता है। पिछले एपिसोड्स में आपने देखा होगा कि अनिरुद्ध मनोरमा से प्यार करता है और कहीं ना कहीं मनोरमा भी अनिरुद्ध से प्यार करती है। और बाद में जब गुंडा सभी को डरा देता है और सभी घर के अंदर चले जाते हैं तो उसके बाद वह मनोरमा को उठा कर ले जाता है। जी हाँ दोस्तों, मनोरमा को अगवा कर लिया जाता है। और फिर सभी लोग अनिरुद्ध को ढूंढते हैं कि वह है कहाँ, और फिर पता लगता है कि वो अभी यहाँ पर है ही नहीं, तो गया कहाँ। दोस्तों जो भी हो, सच कभी ना कभी तो सामने आ ही जाता है। तो उसी तरह से अनिरुद्ध का सच भी ज़रूर एक दिन सामने आएगा। सभी को पता चल ही जाएगा कि अनिरुद्ध मनोरमा से प्यार करता है, बॉन्दिता को सिर्फ वह एक अपनी जिम्मेदारी मानता है। अनिरुद्ध वैसे भी कई दिनों से प्लान कर रहा था कि वह मनोरमा की शादी कैसे रुकवाए। अंत में उसको सुझाव आ ही गया। उसने सोचा क्यों ना गुंडे का रूप धारण कर कर ही मैं एक ऐसे माहौल बनाऊं कि भाई गुंडे आ गए थे और दुल्हन को उठाकर ले गए। तो इसी तरह से मेरे लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और कमेंट में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।